बहुत स्वागत फिर एक बार आपका Desi Bharat पर। मेरा नाम धर्म दुबे है। हाल ही में भोजपुरी सिनेमा के सुपरस्टार मिस्टर Khesari LalYadav जी की एक फिल्म का वर्ल्ड टेलीविजन प्रीमियर हुआ। फिल्म का नाम रहा है शादी हो तो ऐसी। 11 जून को शनिवार शाम साढ़े छह बजे और 12 जून को रविवार शाम 11 बजे इस फिल्म को प्रसारित किया गया। टीवी पर वर्ल्ड वाइड टेलीविजन प्रीमियर इसका किया गया। फिल्म का नाम शादी हो तो ऐसी। बिफोर you पर, बिफोर यू भोजपुरी पर इस फिल्म को चलाया गया। शादी हो तो ऐसी फिल्म को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया इस वजह से क्योंकि एक बहुत ही खास, बढ़िया, अच्छा खासा निर्देशन इस फिल्म का हुआ है। इस फिल्म के जो डायरेक्टर हैं, नाम है Lal Babu Pandit। मेरे बड़े भाई स्वरूप हैं और बहुत ज़्यादा प्यारे इंसान हैं, हमेशा ही हंसते रहते हैं और सभी को, सभी को, सभी के चहीते हैं और एक बहुत ही बेहतरीन डायरेक्टर हैं। अगर मैं टॉप फाइव डायरेक्टर की बात करूं भोजपुरी सिनेमा में तो टॉप फाइव में Lal Babu Pandit का नाम आता है। Lal Babu Pandit ने हाल ही में फरिश्ते नाम की फिल्म की शूटिंग भी खत्म की है। इस फिल्म में भी सुपरस्टार Khesari LalYadav जी ही हीरो रहे हैं। वैसे हम अगर बताएं और देखें और जानें तो दोस्तों, Lal Babu Pandit इसलिए भी बहुत ज़्यादा जाने जाते हैं क्योंकि ज़्यादातर उनकी फिल्में Khesari LalYadav जी के साथ ही आई है। कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि Khesari LalYadav जी के ग्रुप के हैं Lal Babu Pandit। ऐसे में एक उनका पोस्ट किया गई लाइन तेजी से इस समय सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें कई लोग कई तरह के सवाल पूछ रहे हैं। Lal Babu Pandit ने आज ही अपने फेसबुक अकाउंट पर लिखा है, पोस्ट किया है, किसी ने ठीक ही कहा था घर की मुर्गी दाल बराबर। मैं फिर पढ़कर सुनाता हूं। Lal Babu Pandit ने पोस्ट किया है फेसबुक पर, किसी ने ठीक ही कहा था घर की मुर्गी दाल बराबर, और उसके बाद इमोजी लगाया फीलिंग थैंकफुल। आखिर कौन है जिनके लिए Lal Babu Pandit ने लिखा है कि किसी ने ठीक ही कहा था घर की मुर्गी दाल बराबर? Lal Babu Pandit किस घर की बात कर रहे हैं? Lal Babu Pandit उस किस घर की बात कर रहे हैं जहां पर इन्हें दाल बराबर समझा जा रहा है, ना कि मुर्गी। मुर्गी यानी एक महंगी चीज, दाल यानी एक सस्ती चीज। हालांकि आज रियलिटी ये है कि दोनों का ही रेट बरोबर ही है। मुर्गी भी उसी रेट में आ रही, चिकन और दाल भी उसी रेट में आ रहा, दाल का महंगा रेट हो गया। लेकिन ये कहावत है, घर की मुर्गी दाल बराबर, मतलब घर में आप कितने बड़े भी सुपरस्टार हों लेकिन परिवार मिलकर आपको दाल बराबर ही समझता है। यहां पर Lal Babu Pandit किस घर की बात कर रहे हैं, किस मुर्गी की बात कर रहे हैं? क्या Khesari LalYadav जी की तरफ इशारा है Lal Babu Pandit का? मेरा ऐसा आकलन है, मेरा ऐसा आकलन है। रियलिटी क्या है तो खुद Lal Babu Pandit ही जाने। लेकिन ये, ये सवाल सिर्फ मेरा नहीं है, ये सवाल हर उस शख्स का हो चुका है जो Lal Babu Pandit के साथ फेसबुक पर उनका दोस्त बना पड़ा।
अब तक 58 कमेंट आए हैं, दो शेयर भी हुए हैं और भोजपुरी सिनेमा से जुड़े अच्छे खासे लोगों ने दुनिया भर के सवाल पूछे हैं। ये बात किसने बोला भाई? देवेंद्र तिवारी हैं डायरेक्टर, ठीक है। बिक्की बबुआ एक सिंगर है, लिखे हैं चलिए कम से कम समझ में तो आया, ठीक है। ऐसे कई तरह के कमेंट अब तक। दामिनी सिंह राजपूत हैं, उन्होंने लिखा है एकदम सही कहा सर। सोनू पांडे हैं, विलन की भूमिका निभाते हैं, उन्होंने लिखा है क्या हुआ सर। सिंगर राजू भोजपुरी हैं, लिखते हैं सही है बट क्या हो गया डियर। आनंद अन्नू ओझा भी हैं, बात तो सही है, घर की मुर्गी दाल बराबर ही होती है जिसका कोई वैल्यू नहीं होता है। कई ढेरों कमेंट लगातार पूछे जा रहे हैं। हालांकि जवाब में भोजपुरी के बहुत बड़े कॉमेडियन मिस्टर मनोज सिंह टाइगर, जब उन्होंने पूछा क्या हो गया मालिक, तो देखिए अच्छी खासी चैटिंग हो गई है यहां पर। Lal Babu Pandit कहते हैं यूं ही मनोज जी। फिर किशन सोनकर कोई हैं, वो लिखते हैं सर आजमगढ़ से निरहुआ हार रहा है सर। अब किशन सोनकर आजमगढ़ के यह पुकार है जय समाजवादी पार्टी जिंदाबाद, ये कहीं और ही घुस गए। अजीत आनंद है, लिखे बात तो सही है लेकिन कुछ और है शायद। अजीत आनंद एक राइटर हैं जिस पर Lal Babu Pandit ने जवाब देते हुए लिखा है कुछ नहीं बस यूं ही, कुछ नहीं बस यूं ही Lal Babu Pandit जी का जवाब है। रियलिटी क्या है, सच्चाई क्या है, क्या वाकई में जिसे अपना घर समझते हैं ये, वहां पर अब इनको दाल बराबर समझा जाने लगा है। जल्द ही चीजें साफ होगी, खुल जाएगा। फिलहाल आप बने रहें Desi Bharat के साथ। नमस्कार।